सभी साथियों का आज की वीडियो में स्वागत है। साथियों, शनिवार के दिन ई कंटेंट में जो क्यूज़ आती है वो हमारे शिक्षक साथियों को करानी होती है बच्चों के साथ। तो उस क्यूज़ को कराते समय हम किन किन चीज़ों का ध्यान रखें और किस प्रकार से उस क्यूज़ को कराने का काम हमें सबको करना है, तो उसका एक डेमो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। क्या क्या सावधानियाँ रखेंगे वो आप देखेंगे ध्यान से। तो चलिए सीधे सीधे वीडियो शुरू करते हैं। साथियों, क्यूज़ कराने के लिए जब हम लिंक पर जाते हैं तो तीन लिंक हमारे पास ऑलरेडी होते हैं जो विभाग ने प्रेषित किए हैं। कक्षा एक दो के लिए एक लिंक है, कक्षा तीन से पाँच के लिए एक लिंक है और कक्षा छः सात आठ के लिए एक लिंक है। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि कक्षा एक दो का जो लिंक है वो एक ही लिंक है और एक ही लिंक के साथ एक ही जो फॉर्मेट हमारा एक गूगल फॉर्म खुलेगा, उसी के ऊपर हमें कक्षा एक का और दो का जितने भी बच्चे हमारे पास होंगे उनकी क्यूज़ करानी है। किस प्रकार से हम इस लिंक को क्लिक करते हैं। लिंक को क्लिक करते ही हमारे सामने ये गूगल फॉर्म आ जाता है। अब इसमें हमें करना क्या है वो चीज़ें ध्यान से देखते रहिए। आप देख रहे होंगे ये स्टार बना हुआ है और स्टार के सामने रिक्वायर्ड लिखा है। इसका मतलब है कि जिस क्वेश्चन के सामने ये स्टार बना होगा वो अनिवार्य रूप से हमें फिल करना है। सबसे पहले बच्चे का नाम यहाँ पर हम फिल करेंगे। बच्चे का नाम फिल करने के लिए आप हिंदी या अंग्रेजी किसी भी माध्यम में उसको टाइप कर सकते हैं। उसके बाद फ़ोन नंबर, माता पिता का फ़ोन नंबर। अगर माता पिता का फ़ोन नंबर आपके पास नहीं है, कक्षा एक दो के संदर्भ में मैं बात कर रहा हूँ, तो आप अपना फ़ोन नंबर इसमें टाइप कर दें, जो हमारे शिक्षक अपने फ़ोन से उनको क्यूज़ में प्रतिभाग करा रहे हैं। उसके बाद साथियों, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा। ये प्रश्न आएगा, इन अक्षरों को मिलाकर कौन सा शब्द बनेगा। बच्चे से पूछ करके, बच्चे की मदद से हम इसका आंसर जो भी इनमें से सही होगा उसको हम टिक कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा, इस चित्र को ध्यान से देखिए, इसका नाम क्या है। बच्चे को दिखाना है और इसका नाम हमें पूछना है। जो भी नाम बच्चा बताएगा, तीनों में से जो भी आंसर हमारा सही बता रहा है, जो भी बता रहा है बच्चा, वो इसमें हम टिक कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी सब्जी का नाम टा वर्ण से शुरू होता है। ये चित्र देखेंगे बच्चे और बताएँगे कि किसके नाम का पहला अक्षर टा है, टा से कौन सी सब्ज़ी का नाम शुरू होता है। जो बच्चे बताएँगे उसमें उसके सामने हम टिक कर देंगे आंसर में। उसके बाद साथियों क्वेश्चन आएगा, चित्र देख करके बताना है, ध्यान से देखना है चित्र को, बताना है कि इन शब्दों में कौन सी वस्तु इस चित्र में नहीं है। अब नीचे जो चित्र दे रखे हैं उनको पहचानना है और इस चित्र को देख करके जो भी आंसर बच्चा बताएगा आपको टिक करने का काम केवल करना है। उसके बाद इस वस्तु का देख करके नाम बताना है कि ये क्या है, बच्चा बता रहा है तो टिक कर देना है। उसके बाद साथियों यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा जो ध्यान रखने वाली बात है, you dice code. You dice code कक्षा एक दो के संदर्भ में आप ना भी डालें तब भी हमारा क्यूज सबमिट हो जाएगा। तो अगर डाल दें तो अच्छी बात है और ना डालें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट में आकर के हमें सबमिट पे क्लिक करेंगे तो हमारी क्यूज सबमिट हो जाएगी। तो इस प्रकार से हम कक्षा एक और दो के बच्चों को ये क्यूज़ में प्रतिभाग कराएँ। अब बात करूँगा दूसरे लिंक की जो तीन से पाँच तक का है। इसमें जाकर के इस लिंक पर हम जैसे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने ये पेज खुल के आता है हमारे फ़ोन में। ये ये पेज खुल के आता है। तो इसमें साथियों देखिए, ये कुछ उससे अलग है थोड़ा सा। इसमें क्या है, बच्चे का नाम अनिवार्य रूप से भरना है, फ़ोन नंबर अनिवार्य रूप से भरना है, अपने विद्यालय का यू डाइस कोड अनिवार्य रूप से भरना है। एक दो के संदर्भ में हमारा यू डाइस अनिवार्य नहीं था, लेकिन इसमें क्योंकि स्टार बना है, ये रिक्वायर्ड है, अनिवार्य रूप से भरेंगे तभी आपका फॉर्म आगे चलेगा। उसके बाद कक्षा का चयन करना है आपको। अगर वो जैसे इसको क्लिक करते हैं, ड्रॉप डाउन में खुलेगा हमारा तीन चार पाँच, तो इसमें से जिस भी क्लास का बच्चा है, मान लीजिए चार क्लास का है तो चार को सिलेक्ट कर लेंगे, तीन का है तो तीन को, पाँच का है तो पाँच को। जैसे किसी क्लास को आप सिलेक्ट करते हैं तो आपके सामने ये क्वेश्चन खुल के आते हैं, बच्चे से पूछना है और उनके आंसर हम टिक करते रहेंगे बच्चे की मदद से। इसमें भाषा और गणित आपने देखा होगा, पहला कक्षा एक दो के लिए जो लिंक खोला था वो हमारा केवल ये नहीं दिखा रहा था कि भाषा का पार्ट कौन सा है, गणित का कौन सा है, लेकिन इसमें साथियों आप देख रहे होंगे इसमें एक पार्ट भाषा का है और एक पार्ट हमारा गणित का है। इन सब का आंसर बच्चे की मदद से, बच्चे के बताने के अनुसार आप इसमें जैसे ही दबाते हैं लास्ट में कंटिन्यू आता है, तो कंटिन्यू को आप क्लिक करते हैं जैसे ही, तो आपके सामने आपने हिंदी के सापेक्ष और गणित के सापेक्ष जितना भी आपने क्वेश्चन किए थे उनका रिजल्ट बताता है।
कितने सही हैं। इस प्रकार से देखिए आप, ये आता है खुल के कि भाषा के प्रश्नों में पाँच में से मेरा ज़ीरो ज़ीरो दिखा रहा है क्योंकि मैंने ऊपर कोई अटेम्प्ट नहीं किया क्वेश्चन, ऐसे ही गणित में दिखा रहा है। तो जितने भी बच्चे के द्वारा आप इसको फिलअप करेंगे बाद में उसका रिजल्ट आपको बताएगा। और लास्ट में इस देखिए इसमें भी लिखा है कि क्यूज़ कंप्लीट करने के लिए सबमिट दबाएं, तो नीचे आप इसको सबमिट दबा देंगे। इस प्रकार से कक्षा पाँच के लिए भी आप यही प्रोसीजर करेंगे। नेक्स्ट मैं तीसरे लिंक की बात करता हूं साथियों, जो हमारा उच्च प्राथमिक स्तर के लिए दिया है, कक्षा छः से आठ। इसके लिए थोड़ा विशेष है, थोड़ा हट के हमें इस पे काम करना है। जब भी इस को क्लिक करेंगे इस लिंक को तो साथियों हमारे ये व्हाट्सअप में खुलेगा। ये व्हाट्सअप पेज खुल गया और इसमें देखिए हेलो ऑटोमेटिकली यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है। ठीक है, हमें केवल इसको सेंड करना है। आप देख रहे होंगे इस कन्वर्सेशन जिस हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से होगी, जो व्हाट्सएप हमारे फ़ोन में आया है खुल के, ये कन्वे जीनियस के नाम से आ रहा है। तो इस नाम से आपके फ़ोन में व्हाट्सएप नंबर खुलेगा और उस पर ये हेलो वाला जो मैसेज टाइप होके आएगा ऑलरेडी, इसको केवल आपको सेंड करना है। जैसे ही आप इसको सेंड करेंगे तो आपकी क्यूज शुरू हो जाएगी। ये छः सात आठ के लिए आपको यही काम करना है। इसी प्रोसीजर से आप क्यूज में बच्चे को प्रतिभाग कराना है। तो साथियों आज की वीडियो मैं समझता हूं कि आपके लिए काफ़ी मददगार होगी और आप बच्चों के साथ क्यूज़ में प्रतिभाग कराने का काम बड़ी आसानी से और सुगमता से कर पाएंगे। तो इसी के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने अभी तक भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर ज़रूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।